घर से निकलते ही सामने ही है बस स्टॉप, जहाँ पे साथ चलते चलते आप चले तो जाते हैं, लेकिन वहाँ तक पहुँचना एक चैलेंज हो जाता है, खासकर आजकल के वेदर में, क्योंकि वहाँ पहुँचते पहुँचते बाल ऐसे झाड़ू जैसे हो जाते हैं कि मन करता है कि पूरी एनर्जी बालों को काटने में लगा देते हैं। अगर आपके माइंड में भी ऐसा ख्याल आया है तो अभी के अभी ये थॉट अपने दिल से निकाल दो, क्योंकि मेरे होते हुए आपको अपने बालों के साथ ऐसा करना पड़े, ऐसा मैं होने नहीं दूंगी। इसलिए आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ एक हेयर ग्रोथ मास्क जो कि आपके स्ट्रैंड्स के लिए होगा और एक हेयर ग्रोथ मास्क जो कि आपके स्कैल्प के लिए होगा, क्योंकि ऐसे वेदर में आपके बाल और भी ज़्यादा ग्रीसी होके धूल को अट्रैक्ट करके या मिट्टी को अट्रैक्ट करके बहुत ज़्यादा झाड़ू जैसे हो जाते हैं, हो जाते हैं ना। तो इसलिए स्कैल्प का hair mask और आपके बाल जो बहुत ज़्यादा रफ ड्राई हो जाते हैं उनके लिए स्ट्रैंड्स का hair mask. बेसिकली एक ही hair mask है जिसको आप दो तरह से अपने लिए प्रिपेयर करेंगे और जिसका हीरो इंग्रेडिएंट है flaxseeds. Flaxseeds के बारे में एक भी परसेंट अगर आपको डाउट है आज के बाद नहीं रहेगा। Flaxseed कैसे बनाना है, कैसे लगाना है, कैसे अप्लाई करना है, सब कुछ आप सीख जाओगे। बस आपने एक ही काम करना है, वीडियो को शुरू से लेके आखिरी तक देखना है। सुना, let's begin. Hi guys, welcome to my channel. मैं हूं अंजना। इस चैनल में शेयर करती हूँ हेयर से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस। I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे से रह रहे हैं। इस वाले हेयर ग्रोथ पैक को बनाने के लिए आपको चाहिए सबसे पहले Flaxseeds, मतलब कि अलसी। जो अलसी होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक लाइट ब्राउन होते हैं, एक बिल्कुल डार्क ब्राउन होते हैं। इनमें से आप कोई भी ले सकते हैं क्योंकि दोनों के दोनों बहुत ज़्यादा अच्छे हैं आपके बालों को शाइनी बनाने के लिए। इसके लिए आपको सबसे पहले चाहिए पानी, पानी, पानी। तो आपने जो पानी लेना है वो लेना है 200 ml का दो कप, ठीक। तो इसका मतलब कितना हुआ, 400 ml आप पानी ले लेंगे। और उसके बाद आप इसमें डालेंगे Flaxseeds. Flaxseeds आप लेंगे तकरीबन या अप्रॉक्सीमेटली मैं कहूँगी 200 ग्राम, ठीक है जी। 200 ग्राम के आप Flaxseeds ले लेंगे और इसको आप डाल देंगे पानी में। उसके बाद आप इसे थोड़ा सा बॉईल होने देंगे, क्योंकि Flaxseeds की ऐसी टेंडेंसी होती है कि अलसी जैसे ही आप डालते हैं तो वो एकदम जेल जैसा होने लगता है या जेली में कन्वर्ट होने लगता है। तो इसलिए जो आपका अगला इंग्रेडिएंट होगा आप एकदम से नहीं डालेंगे। जैसे ही आपको दिखेगा एक ऐसा तार सा बनता जा रहा है, उसके बाद आप इसमें अपना दूसरा इंग्रेडिएंट डाल देंगे। ये एक तरह का स्पाइस होता है जो कि आपके स्कैल्प में सर्कुलेशन को बढ़ा देता है और इसकी वजह से आपकी ग्रोथ जो होती है वो पहले के कंपैरिजन में और ज़्यादा अच्छी होने लगती है। ये आपके किचन में ही मिल जाएगा। अगर आपके पास ये नहीं है तो ये बहुत आसानी से आपको किसी भी नियरेस्ट स्टोर से मिल जाएगा। आपने इसको लेना है, ठीक है, और इसके आपने पाँच के अराउंड पीस लेने हैं, ओके, और इसको भी डाल देना है। उसके बाद आप इसे थोड़ा सा देखेंगे कि इसका कलर चेंज हो गया है, क्योंकि जो भी ये स्टार वाला स्पाइस होता है ये अपना थोड़ा सा कलर फ्लैक्ससीड जेल को दे देता है। जैसे ही आपको दिखेगा कि थोड़ा सा कलर चेंज हो गया, उसके बाद आपने इसमें डालनी है कलौंजी। कलौंजी is one thing जिसके बारे में मैं एन नंबर ऑफ वीडियोस बना सकती हूँ, क्योंकि कलौंजी बालों की ग्रोथ के लिए वैसे ही बहुत अच्छी है और कई रिलीजन में ऐसा माना भी जाता है कि इसको आप चाहे लगाएं या फिर खाएं, आपके बालों की ग्रोथ तो होनी ही होनी है।
इसके लिए आपने ज़्यादा कलौंजी नहीं लेने हैं, आप बस हैंडफुल नहीं, हैंडफुल से बहुत कम, मतलब बहुत ही कम अमाउंट में लेंगे और इसके अंदर इसको डाल देंगे और अच्छे से इसको और भी बॉईल होने देंगे। इसे आप बॉईल करो, बॉईल करो, बॉईल करो। जब ये प्रॉपरली बॉईल हो जाए और हल्का सा कलर इसका चेंज होता हुआ आपको दिख जाए, उसके बाद आप इसको निकाल देंगे एंड आप इसे इमीडिएटली स्ट्रेन कर लेंगे, मतलब कि फिल्टर कर लेंगे या फिर आप कह सकते हैं कि छान लेंगे। जब ये अच्छे से छन जाए उसके बाद आपने इसको एकदम से यूज़ नहीं करना है क्योंकि ये गर्म है अभी, आपने थोड़ा सा वेट करना है, क्योंकि जब भी flaxseeds जेल आप अपने लिए प्रिपेयर करते हैं तो उसमें थिकनेस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं जैसे ही वो ठंडा होने लगता है या फिर एक नॉर्मल टेम्परेचर पे आते ही आप देखेंगे कि इसकी थिकनेस बढ़ती चली जाएगी, ये थिकर थिकर होता जाएगा। जैसे ही आपको दिखेगा कि एकदम ये जेल जैसा हो चुका है, अब अब आप इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। एक पार्ट आपने अपने स्कैल्प के लिए रखना है और दूसरा आपने अपने स्ट्रैंड्स के लिए रखना है, क्योंकि आपके जो स्ट्रैंड्स होते हैं उन्हें सिर्फ आप नरिशमेंट देते हैं तो आपके जो बाल होते हैं वो अच्छे दिखते हैं, सॉफ्ट, सिल्की, शाइनी, बाउंसी सब कुछ दिखते हैं। आपने स्कैल्प को क्या करना है, कुछ ऐसा अप्लाई करना है जो कि स्कैल्प के लिए एक तरह के क्लेंजर का काम कर रहा है। तो आपने सेवन टू एट स्पून्स सेपरेट कर लेनी है। जो सेवन टू एट स्पून सेपरेट होंगी flaxseeds जेल की, इसमें आपने डालनी है multani mitti. multani mitti आपके स्कैल्प के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है। अगर आप चाहते हैं कि आपका ज़्यादा ऑयल सिक्रीट ना हो स्कैल्प से, थोड़ा सा रेगुलेटेड वे में हो, तो उसके लिए multani mitti बहुत ज़्यादा अच्छी है। आपने एक चम्मच पहले डालनी है, अच्छे से इसे मिक्स करना है, क्योंकि multani mitti जो है वो एक बिल्कुल पाउडर है और ये एक जेल है, ठीक है। किसी भी जेली में आप पाउडर डालेंगे तो वो एकदम से नहीं घुलेगा, तो इसलिए आप इसे थोड़ा सा पहले मिक्स करेंगे और जब आपको लगेगा थोड़ा सा ये यूनिफॉर्म कंसिस्टेंसी में जा रहा है, उसके बाद आप एक चम्मच मतलब कि वन स्पून और डाल देंगे। अच्छे से आप इसे मिक्स कर देंगे। ये है आपका स्कैल्प का हेयर ग्रोथ मास्क। आपने इसे अपने ऑयल लगे हुए बालों पे भी लगा सकते हैं, बिना ऑयल लगे हुए बालों पे भी लगा सकते हैं। और जो दूसरा आपने प्रिपेयर किया है वो स्ट्रैंड्स के लिए है, उसमें आपने और कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं डालना है, आप इसे ऐसे ही यूज़ कर सकते हो। तो स्कैल्प में पहले आप अच्छे से इसे रब करेंगे, अप्लाई करेंगे। जैसे कोई भी स्क्रब आप अपने स्कैल्प में अप्लाई करते हैं तो हल्का सा सर्कुलेशन आप जनरेट करते हैं अपनी फिंगर टिप्स की मदद से, ऐसे ही आप इसे अप्लाई कर लेंगे। एक एक पोर्शन में, स्कैल्प के एक एक कॉर्नर में अच्छे से आप अप्लाई कर लेंगे और उसके बाद आप अपने स्ट्रैंड्स पे जो भी जेल आपने प्रिपेयर की है उसको अप्लाई करेंगे। अच्छे से अप्लाई करना है, सेक्शन बाय सेक्शन आप डिवाइड करना चाहें तो अच्छी बात है, अपने स्ट्रैंड्स को अच्छे से आप कर लेंगे कवर। और उसके बाद बालों को पीछे की तरफ आप जूड़ा बांध लेंगे, एक बन बना लेना है अपने नॉर्मल सा, और इसको आपने ऐसे ही रखना है 40 से 45 मिनट्स। उसके बाद आपने जो ये multani mitti और साथ में आपने जो flaxseeds लगाए हैं, पहले आप इसे अच्छे से पानी से रिंस करोगे। पानी से रिंस करना इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जो multani mitti होती है वो एक तरह का पाउडर है, ठीक है। तो पाउडर को पहले पानी से रिंस किया जाता है और उसके बाद आप शैम्पू यूज़ करेंगे। ऐसे नहीं कि आपने पाउडर लगाया है सिर पे और सीधे आप शैम्पू करने लग गए, ऐसा आपको नहीं करना है। पहले आप इसे रिमूव करेंगे पानी की मदद से, जितना रिमूव हो जाए उतना आप करेंगे।
पानी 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 जितना आपको चाहिए उतना आप लगाएंगे। उसके बाद किसी भी माइल्ड शैम्पू से आप अपने बालों को हेड वॉश कर देंगे। अब ये जितने भी बचे हुए Flaxseeds हैं आपको इनको नहीं फेंकना है। आप इसे थ्री टू फोर टाइम्स अपने फर्दर यूज़ के लिए रख सकते हो। किसी भी छोटे से आप बॉक्स को ले लो और उसके अंदर ये जो भी है, चाहे इसके अंदर बाकी स्पाइस भी आपने डाले हुए हैं, एज it is आप डाल के रख लो और इसको आपने थ्री टू फोर टाइम्स और चाहे तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसकी जेल फिर से निकल जाती है। आप इसे अपने फ्रिज में रख लेंगे जिससे कि ईजिली ख़राब नहीं होगा। आप इसे वीक में टू टू थ्री टाइम्स use कर सकते हैं। जब जब आपको लगता है कि आप अपना माइल्ड शैम्पू यूज़ करना चाहते हैं तब तब आप इसको अपने लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और इसे हर कोई अप्लाई कर सकता है। अगर आपके पास कोई भी पर्टिकुलर इंग्रेडिएंट नहीं है, वैसे तो मैंने इसमें कम से कम इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं क्योंकि थोड़ा सा और ईजी हो जाता है। अगर आप कम से कम इंग्रेडिएंट डालते हैं तो आप उसे अपने लिए यूज़ कर पाते हैं। आप मुझे खुद बोलते हैं कि वैसे इंग्रेडिएंट बताओ जो कि किचन में अवेलेबल हो, एंड I think इनमें से सब कुछ आपके किचन में ही मिलता है, कोई भी ऐसा नहीं है जो आपके किचन में अवेलेबल ना हो। बट फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है कि आप ये जो स्टार वाला जो you know spice सा है वो आप नहीं कर पा रहे हैं अपने लिए अरेंज, तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और फिर देखना है आपने कि आपके बाल कितने ज़्यादा सॉफ्ट शाइनी हो गए हैं और hair breakage क्या होता है आप भूल जाओगे। सो गाइज आज की video के लिए इतना ही। I hope आपको आज की video अच्छी लगी है, यूज़फुल लगी है। अगर हाँ तो ज़रूर आप ऐसी वीडियोस को और देखने के लिए channel को सब्सक्राइब करिए, video को लाइक करो गाइज, और मिलती हूँ आपसे अपनी अगली video में। तब तक के लिए take care and bye guys.